यहाँ पे घटना हमको नहीं मालूम सर। हम लोग सो के सुबह उठे तो पूरा गिरा हुआ घर है, पूरा गिरा हुआ है, अंदर तक पूरा फट गया घर द्वार।
सुबह सुबह हम लोग उठ गए, बच्चा ले लेके देख रहे हैं पूरा माटी गिर रहा है, धड़ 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 पूरा पत्थर माटी पूरा गिर रहा है, पूरा जमीन फट गया, मेरा रूम भी पूरा फट गया है।
आप ही बताइए, अगर जैसा सुतले बैठले में अगर हम लोग अंदर घुस जाएंगे, बाल बच्चा कहाँ खोजेंगे, कहाँ क्या होगा, इसको कोई लेगा अथी?
आपके घर में भी दरार पड़ा है क्या?
देखिए ना सर, देखिए
अंदर में देखिए सर, अंदर में देखिए सर, अंदर में
पूरा यहाँ तक पूरा ले लिया इसका घर, देखिए पूरा।
तो
के दिखा दी।
आप आइए सर, यहाँ आइए।
एक मिनट, दोषी किसको किसको मानते हैं? दोषी किसको मानते हैं?
मानेंगे क्या यहाँ के रहने वाला को हम लोग मानेंगे?
किन कारण से हुआ है, किस कारण से?
जाने का कारण क्या, अभी दुनिया वाला जान रहा कि किस कारण की यहाँ कोयला जब काम हो रहा है तो बात कोयले है कि ना जानेगा।
तो आप लोग कभी विरोध करते हैं इसका?
विरोध क्या करेंगे, सब पैसा वाला पे उड़ाता, हम लोग गरीब आदमी कहाँ से पैसा फेंकेंगे? आप ही बताइए, पैसा रहता तो झोपड़ी में रहते हम लोग।
अच्छा, police प्रशासन से क्या मांग करेंगे?
कुछ भी नहीं, हम लोग क्या मांग करें, हम लोग का घर द्वार दिला दीजिए और क्या बोलेंगे।
अच्छा, bccl प्रबंधक से भी मांग करेंगे।
बात तो हुआ था, साल भर हो गया, कार्रवाई दिया था कि ये घर उठा के आप लोग को जगह दिया जाएगा, रहने के लिए जगह दिएंगे, लेकिन नहीं दिया, रफा दफा सब कर दिया।
इस तरह का लगातार यहाँ भूधसान हो रहा है, आप लोग रात में रहते हैं, कैसा महसूस कैसा होता है?
महसूस ये होता कि कभी कल ये घुस जाएगा अंदर, कभी कल जान, कभी भी जान किसी को भी जा सकता है।
सर वो आदमी उधर से पूरा बड़ा बड़ा बोल्डर ढालता है, उधर से जाइए ना सर बहुत हैवी है सर। और नीचे देखिए उधर से ज्यादा खड़ा है।
प्रशासन से क्या मांग करेंगे?
कुछ भी नहीं, हम लोग क्या मांग करें, हम लोग का घर द्वार दिला दीजिए और क्या बोलेंगे।
अच्छा।
धनबाद और आसपास के इलाकों में लगातार हो रहे अवैध और असुरक्षित कोयला खनन ने इलाके के लोगों का जीना मुहाल कर रखा है। इसकी वजह से बड़ी संख्या में लोगों का जीवन संकट में आ गया है। लोग दहशत के साये में जीने को मजबूर हैं। nirsa थाना क्षेत्र अंतर्गत ECL मुगमा एरिया के कापासारा आउटसोर्सिंग के समीप फिर से भूधसान हुआ है। लगभग 50 मीटर से भी अधिक दायरे में बीती रात्रि जोरदार आवाज के साथ जमीन धंस गई, जिसमें धौड़ावासी अजय यादव का घर जमींदोज हो गया। इसके बाद आसपास के लोगों ने वहां से भागकर अपनी जान बचाई। घटना के बाद से धौड़ा बस्ती में रहने वाले लोग दहशत में हैं।
तो भूधसान की घटना एक बार फिर से हुई है और अवैध कोयले के खनन ने लोगों का जीना मुहाल कर दिया है। आउटसोर्सिंग कापासारा आउटसोर्सिंग के समीप फिर से भूधसान की बात सामने आई है। लगभग 50 मीटर से भी अधिक दायरे में बीती रात्रि जोरदार आवाज के साथ जमीन धंस गई, जिसमें धौड़ावासी अजय यादव का घर जमींदोज हो गया। इसके बाद आसपास के लोगों ने वहां से भागकर अपनी जान बचाई। आपको बता दें कि लगातार अवैध खनन के बाद से लोगों का जीना मुहाल हो रखा है और अब भूधसान की जो खबरें हैं वो लगातार चर्चा में रहती हैं। धनबाद के कतरास थाना क्षेत्र के आकाश किनारी बस्ती में भी इसी तरह की घटना सामने आई है। न्यू आकाश किनारी कोलियरी क्षेत्र में दर्जनों लोग भूधसान की चपेट में आ गए। यहां तेज आवाज के साथ भूधसान की घटना के बाद लोगों में अफरा तफरी मच गई। स्थानीय लोग दहशत में हैं और अब वो प्रशासन से सुरक्षित जगह पर ठिकाना देने की मांग कर रहे हैं। उनका आरोप है कि अवैध कोयला खनन के कारण लगातार भूधसान हो रहा है। ऐसे में कभी वो लोग भी जमीन के नीचे दफन हो सकते हैं। इन इलाकों में लगातार कोयला माफियाओं के द्वारा अवैध तरीके से खनन की जाती है, लेकिन CISF और bccl और ECL प्रबंधन मौन धारण किए हुए रहती है।
प्रशासन से क्या मांग करेंगे?
कुछ भी नहीं,
स्थानीय police भी पूरे मामले में सुस्त रहती है।
क्या बोलेंगे।
तो इसी तरीके की घटना एक बार फिर से धनबाद में आई है, जहां अवैध कोयला खनन ने लोगों का जीना मुहाल कर दिया है। आपको बता दें कि लगातार अवैध खनन का जो धंधा है वो कोयला तस्करों द्वारा जारी है और इस बार न्यू आकाश किनारी कोलियरी क्षेत्र में दर्जनों लोग भूधसान की चपेट में आ गए हैं। यहां तेज आवाज के साथ भूधसान की घटना के बाद लोगों में अफरा तफरी का माहौल उत्पन्न हो गया। स्थानीय लोगों में दहशत है और अब वो police प्रशासन से सुरक्षित जगह पर ठिकाना देने की मांग कर रहे हैं। उनका आरोप है कि अवैध कोयला खनन के कारण लगातार भूधसान हो रहा है। ऐसे में वो लोग भी कभी जमीन के अंदर दफन हो सकते हैं। इन इलाकों में लगातार कोयला माफियाओं के द्वारा अवैध तरीके से खनन होता है, जिसका खामियाजा लोगों को भुगतना पड़ रहा है और वहां CISF और bccl के साथ साथ ECL प्रबंधन भी मौन धारण किए हुए रहती है। साथ ही स्थानीय police भी इस पूरे मामले में अभी तक संज्ञान नहीं ली है।
घटना हमको नहीं माता सर। हम लोग सो के सुबह उठे तो पूरा गिरा हुआ घर है, पूरा गिरा हुआ है, अंदर तक पूरा फट गया घर द्वार।
सुबह सुबह हम लोग उठ गए, बच्चा ले लेके देख रहे हैं पूरा माटी गिर रहा है, धड़ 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 पूरा पत्थर माटी पूरा गिर रहा है, पूरा जमीन फट गया, मेरा रूम भी पूरा फट गया है।
आप ही बताइए, अगर जैसे सुतले बैठले में अगर हम लोग अंदर घुस जाएंगे, बाल बच्चा कहाँ खोजेंगे, कहाँ क्या होगा, इसको कोई लेगा अथी?
आपके घर में भी दरार पड़ा है क्या?
देखिए ना सर, देखिए क्या है,
पूरा अंदर में देखिए सर, अंदर में देखिए सर, अंदर में
यहाँ तक पूरा ले लिया इसका घर, देखिए पूरा।
तो
यहाँ ढुक के दिखा दी।
आप आइए सर, यहाँ आइए।
एक मिनट, दोषी किसको किसको मानते हैं? दोषी किसको मानते हैं?
मानेंगे क्या यहाँ के रहने वाला को हम लोग मानेंगे?
किन कारण से हुआ है, किस कारण से?
जाने का अब कारण क्या, अभी दुनिया वाला जान रहा कि किस कारण की यहाँ कोयला जब काम हो रहा है तो बात कोयले है कि ना जानेगा।
तो आप लोग कभी विरोध करते हैं इसका?
विरोध क्या करेंगे, सब पैसा वाला पे उड़ाता, हम लोग गरीब आदमी कहाँ से पैसा फेंकेंगे? आप ही बताइए, पैसा रहता तो झोपड़ी में रहते हम लोग।
अच्छा, police प्रशासन से क्या मांग करेंगे?
कुछ भी नहीं, हम लोग क्या मांग करें, हम लोग का घर द्वार दिला दीजिए और क्या बोलेंगे।
अच्छा, bccl प्रबंधन से भी मांग करें।
बात तो हुआ था, साल भर हो गया, कार्रवाई दिया था कि ये घर उठा के आप लोग को जगह दिया जाएगा, रहने के लिए जगह दिएंगे, लेकिन नहीं दिया, रफा दफा सब कर दिया।
इस तरह का लगातार यहाँ भूधसान हो रहा है, आप लोग रात में रहते हैं, कैसा महसूस कैसा होता है?
महसूस ये होता कि कभी कल ये घुस जाएगा अंदर, कभी कल जान, कभी भी जान किसी को भी जा सकता है।
वो आदमी उधर से पूरा बड़ा बड़ा बोल्डर ढाल।
और अधिक जानकारी के साथ हमारे साथ संवाददाता राजकुमार जुड़ गए हैं। राजकुमार, भूधसान की दो घटनाएं सामने आई हैं और दर्जनों लोग भूधसान की चपेट में आ गए हैं और लगातार भूधसान की जो घटना है वो देखने और सुनने को मिल रही है। फिलहाल कैसी स्थिति है वहां पर?
नवीन, बता दें कि धनबाद की अगर बात करें तो यह देश की कोयला राजधानी तो कही जाती है। दो बड़ी कंपनियां ईसीएल और bccl, इन दोनों क्षेत्रों में कोयले का खनन का कार्य करती है और इनकी कई आउटसोर्सिंग कंपनियां भी हैं जो कि कोयला खनन में लगी हुई है। लेकिन इससे इतर एक कोयला माफियाओं का एक बड़ा सिंडिकेट है कोयलांचल धनबाद में, जो अलग अलग क्षेत्रों में अवैध तरीके से अवैध मुहाने बना करके कोयले का अवैध उत्खनन करता है और उसे देश के अलग अलग मंडियों में भेजने का काम करता है। इन्हीं लोगों के द्वारा लगातार जो दिन रात अवैध उत्खनन की घटना को अंजाम दिया जाता है, जिसके वजह से भूधसान की घटनाएं सर्वाधिक होती है। और आज जो nirsa इलाके में भूधसान की घटना घटी है, चाहे वह कतरास क्षेत्र में घटी हो, दोनों ही जगहों पर अवैध उत्खनन का बहुत बड़ा वजह है जो भूधसान हुई है। और दर्जनों लोग, खासकर अगर nirsa इलाके की बात करें तो रात में 11 बजे यह घटना घटी थी और उस वक्त ही जो मवेशी वगैरह जो बांधे गए थे उस घर में, वो घर jamin dos हो गया। मवेशियों को लोगों ने खींच कर बाहर निकाला, लोगों ने अपने जान पर खेल करके अपने मवेशियों को बचाया। अगर कतरास इलाके की बात करें तो यहाँ पर भी लोगों के घरों में दरार पड़ गए हैं। अब लोग इस बात को लेकर चिंतित है कि अब वो जाएं तो जाएं कहाँ। ये जो झरिया पुनर्वास योजना है, इसमें उन्हीं लोगों को अभी तक बसाया गया है जिन लोगों का नाम पर जमीन दर्ज है। वैसे लोग जो लंबे समय से कोयलांचल धनबाद में यहाँ पर अपने कई पुरखों पूर्वजों के साथ रहते आ रहे हैं, लेकिन उनके पास अपनी जमीन नहीं है, तो ऐसे लोगों को अभी तक झरिया पुनर्वास का लाभ नहीं मिल पाया है। जेआरडीए उनके लिए सिर्फ एक तरह से कहा जाए तो दूर का ढोल है जो बहुत सुहावन लगता है, लेकिन उसका फायदा उन्हें नहीं मिल पाता। तो सबसे बड़ी चीज यही है कि जो लोग भी भूधसान क्षेत्र में रह रहे हैं उन्हें सुरक्षित स्थान पर bccl और ईसीएल प्रबंधन बसाए, जिला प्रशासन उसमें सकारात्मक रूप से सहयोग करे और जो अवैध मुहाने खोल करके अवैध तरीके से कोयले की जो ट्रांसपोर्टिंग अलग अलग इलाके में सिंडिकेट की तरफ से, खासकर अगर हम nirsa की बात करें तो वहां पर एक गोप सिंडिकेट है, इसके अलावा एक खान का सिंडिकेट है, एक सिंह जी का सिंडिकेट है। इन तीनों सिंडिकेट और जो कतरास के क्षेत्र है वहां पर भी कई चौहान है और कुछ जो यादव गुट के जो सिंडिकेट है, इनके द्वारा जो कोयले का अवैध उत्खनन किया जाता है। अगर इन लोगों पर शिकंजा नहीं कसा गया, खासकर सीआईएसएफ, सबसे पहली जिम्मेवारी होती है सीआईएसएफ की कि वो अवैध तरीके से उत्खनन अपने क्षेत्र में रोके, जहां पर कि bccl और ईसीएल का इलाका है।
तो इन जगहों पर अवैध उत्खनन रोकना बहुत जरूरी है, तब जाकर ही इस इलाके में भूधसान की घटनाएं कम हो पाएंगी और जो लोग अभी प्रभावित हो रहे हैं या फिर भविष्य में जो लोग प्रभावित होने वाले हैं भूधसान से, उन्हें सुरक्षित स्थान पर बसाना बहुत जरूरी है। खासकर धनबाद में कई ऐसे इलाके हैं जहां पर bccl ने हजारों क्वार्टर बना रखे हैं, लेकिन सर्वे का काम बहुत अच्छे से नहीं हो पाया है, जिसकी वजह से लोगों को इसका लाभ नहीं मिल पाता है, बिचौलिए हावी है। तो इन तमाम चीजों पर रोक लगना जरूरी है। जी नवीन।
जी राजकुमार, आपने सही कहा कि अगर इस तरह की घटनाएं रोकनी है तो अवैध जो कोयले का खनन हो रहा है उसे रोकना होगा। और ग्रामीणों ने भी स्पष्ट तौर पर ये बातें कही है कि अवैध कोयले की खनन की वजह से इस तरह की स्थिति बनती है और भूधसान का जो खामियाजा है वो वहां के ग्रामीणों को भुगतना पड़ता है। ऐसे में वहां का जो bccl प्रबंधन है, ECL प्रबंधन है, क्या उनकी ओर से कोई कार्रवाई करने की पहल की जा रही है क्या?
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि प्रबंधन आज तक यह नहीं मानता कि ECL या फिर अन्य क्षेत्रों में या bccl का क्षेत्र है वहां पे अवैध तरीके से उत्खनन हो रहा था। कई दफा लोगों की मौत भी होती है, लेकिन प्रबंधन द्वारा तुरंत वहां पर भराई करा दिया जाता है और इस तरह की जब भूधसान की घटनाएं होती है तो वहां पर भी भराई कराया जाता है। लेकिन आज की जो घटना है इसमें अब तक दोनों ही जगहों पर टीम जो है वो नहीं पहुंची है ताकि जो भूधसान क्षेत्र है वहां पर भराई किया जा सके और लोगों को सुरक्षित किया जा सके। प्रबंधन की तरफ से काफी नकारात्मक रवैया अब तक देखने को मिला है। अभी हाल ही में कोयलांचल धनबाद में कोयला सचिव भी आए थे, कोयला मंत्री का भी दौरा हुआ था, लेकिन सब कुछ कागजों पर रह जाता है और जमीनी स्तर पर जो होना चाहिए वो देखने को नहीं मिलता है। जी
चलिए, धन्यवाद राजकुमार हमारे साथ जुड़ने के लिए और इन तमाम जानकारियों के लिए। तो प्रबंधन का नकारात्मक जो रवैया है उसका असर पड़ रहा है और लगातार भूधसान की जो घटना है वो सामने निकल करके आ रही है और ग्रामीण दहशत में जीने को मजबूर हैं।
यहाँ पे घटना हमको नहीं माता सर। हम लोग सो के सुबह उठे तो पूरा गिरा हुआ घर है, पूरा गिरा हुआ है, अंदर तक पूरा फट गया घर द्वार।
सुबह सुबह हम लोग उठ गए, बच्चा ले लेके देख रहे हैं पूरा माटी गिर रहा है, धड़ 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 पूरा पत्थर माटी पूरा गिर रहा है, पूरा जमीन फट गया, मेरा रूम भी पूरा फट गया।
आप ही बताइए, अगर सुतले बैठले में अगर हम लोग अंदर घुस जाएंगे, बाल बच्चा कहाँ खोजेंगे, कहाँ क्या होगा, इसको कोई लेगा अथी?
आपके घर में भी दरार पड़ा है क्या?
देखिए ना सर, देखिए
अंदर में देखिए सर, अंदर में देखिए सर, अंदर में
पूरा यहाँ तक पूरा ले लिया इसका घर, देखिए पूरा।
तो
घर ढुक के देखा दी।
आप आइए सर, यहाँ आइए।
एक मिनट, दोषी किसको किसको मानते हैं? दोषी किसको मानते हैं?
मानेंगे क्या यहाँ के रहने वाला को हम लोग मानेंगे?
किन कारण से हुआ है, किस कारण से?
जाने का अब कारण क्या, अभी दुनिया वाला जान रहा कि किस कारण की यहाँ कोयला जब काम हो रहा है तो बात कोयले है कि ना जानेगा।
तो आप लोग कभी विरोध करते हैं इसका?
विरोध क्या करेंगे, अब सब पैसा वाला पे उड़ाता, हम लोग गरीब आदमी कहाँ से पैसा फेंकेंगे? आप ही बताइए, पैसा रहता तो झोपड़ी में रहते हम लोग।
अच्छा, police प्रशासन से क्या मांग करेंगे?
कुछ भी नहीं, हम लोग क्या मांग करें, हम लोग का घर द्वार दिला दीजिए और क्या बोलेंगे।
अच्छा, bccl प्रबंधन से भी मांग करेंगे।
बात तो हुआ था, साल भर हो गया, कार्रवाई दिया था दिया था कि ये घर उठा के आप लोग को जगह दिया जाएगा, रहने के लिए जगह दिएंगे, लेकिन नहीं दिया, रफा दफा सब कर दिया।
हम लोग सब से बात किए हैं,
इस तरह का लगातार यहाँ भूधसान हो रहा है, आप लोग रात में रहते हैं, कैसा महसूस कैसा होता है?
महसूस ये होता है कि कभी कल ये घुस जाएगा अंदर, कभी कल कभी भी जान किसी को भी जा सकता है।
Welcome to चाचा मामा दंगल। हास्य अदाकार संजय मिश्रा से गुजारिश है कि वह अखाड़े में कूदे और फुलटुस को ट्रॉफी से नवाजें।
लगता है समाधि ले ली।
अरे बुला रहे हैं, अरे बोल रहे हैं,
टॉप टेक सीमेंट, जो जोड़े तो छोड़े नहीं, मजबूती ही हमारी पहचान।